दोस्तों देखिए, 9 इंची दीवार के साथ 4 इंची दीवार कैसे अटैच करते हैं और 4 इंची दीवार में दाढ़ा कैसे निकालते हैं वो वाला देखिए और ध्यान से देखिए दाढ़ा किस तरह से निकाल, दाढ़ा निकालने का टेक्निकल देखिए। इस तरह से दाढ़ा नहीं निकालेंगे, 4 इंची दाढ़ा निकालने का टेक्निकल देखिए और करना सीखिए। इस तरह से निकालने से दाढ़ा को बैंड नहीं मारेगा। जो पाँच चार इंची दीवार में दाढ़ा निकालते हैं उसमें क्या होता है, जो दीवार जो है बैंड मार जाते हैं, दाढ़ा बैंड मार जाते हो तो बैंड नहीं होगा। आप देखिए किस तरह से दाढ़ा निकालते हैं। तो चलिए पहले 9 इंची दीवार में मसाला पूरा बिछा रहे हैं, बढ़िया से बिछा रहे हैं। उस 4 इंची भी थोड़ा सा बिछा लेते हैं और एक मतलब एक ही लेयर में बनाएंगे ताकि क्या होगा, मजबूती होगा और बढ़िया होगा। तो देखिए यहाँ पे 3 पाव ईंट लगेगा। तो 3 पाव ईंट लगाने से मेरा जैन जो है कट जाएगा, वो जैन मिलेगा नहीं। और इसके बाद गोटा ईंट लगाना है। उसमें क्या होता है, मेरा जितना जैन आएगा जैन सब कट कट के आएगा। और देखिए इधर भी बढ़िया से साहुल कर लेना है। आप लोग ये वीडियो पूरा अंत तक देखिए और तब समझ में आ जाएगा किस तरह से हम बनाते हैं। अगर थोड़ा बहुत देखिएगा तो कोई समझ में नहीं आएगा और करने में दिक्कत होगा। तो देखिए इधर भी एक मिस्त्री है, ये भी ईंट, ईंट बिछा के रखे हैं, पहले से ईंट लगा के रखे हैं। और यहाँ से मिला लेना, बढ़िया से धागा को मिला लेना, पूरा धागा खींच के बांध देना। देखिए किस तरह से बांधते हैं, उस तरह से बांध लेना। हम भी बांध रहे हैं, देखिए खींच के मिला लीजिएगा, फिर से बढ़िया से बांध दीजिए। इस तरह से बांधने से क्या होगा, जो ईंट लगाएंगे पूरा सही से ईंट बैठेगा। तो चलिए हम इस पूरा पहले 9 इंच में बैठा लेते हैं ईंट को सही से। और ये जो मिस्त्री है ये 4 इंच में बिठा रहे हैं। तो देखिए 4 इंच वाला भी दिखा देते हैं, पहले 9 इंच वाला हम दिखा रहे हैं आपको, ताकि 9 इंच वाला पूरा सही से देख लीजिए किस तरह से बैठाते हैं। तो 9 इंच वाला इस तरह से बैठाइए। देखिए साउल और बाहर तरफ, लेकिन देखिए अंदर तरफ भी कितना फेस लग रहा है दिखने में, इस तरह से फेस लग। और देखिए यहाँ पे दाढ़ा आ गया, तो दाढ़ा किस तरह से निकालते हैं देखिए, आप ध्यान से देखिए, पूरा समझ में आना आया जाएगा, नहीं तो इसमें नहीं समझ में आएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। और वहाँ पे 9 इंच दीवार में तो डेली का टुकड़ा लगा दीजिए, उसमें क्या होता है जैन कट जाएगा, जैन मिलेगा नहीं। और वहीं से साहुल कर लेना है, किनारे साहुल कर दीजिएगा और इधर भी साहुल किया हुआ उससे मिला दीजिएगा। तो देखिए धागा, साहुल का धागा जो है उसको खींच के ईंट को सब मिला दीजिए। जो ईंट बाहर निकला हुआ उसको सट रहा धागा में तो उसको खींच दीजिएगा अंदर तरफ, और जो अंदर तरफ है उसको बाहर तरफ निकाल दीजिएगा। तो देखिए ये मिस्त्री जो है दाढ़ा निकाल रहे हैं। देखिए दाढ़ा जो है डेब घर जैसा दाढ़ा निकाल दिए, क्योंकि डेब घर जैसा दाढ़ा निकालने से क्या हो, ईंट जब भी लगाए पाँच इंच का ईंट, सॉरी चार इंच का ईंट जो झुकेगा नहीं। और दाढ़ा निकालने से पहले साहुल करना नीचे तक कितना आ रहा, नहीं तो छोटा दाढ़ा लग दीजिएगा तो आपको गड़बड़ हो जाएगा। मतलब हाफ इंच क्लियर रखिए, मतलब चार इंच जो दीवार है तो चार इंच गैपिंग मत रखिए, डेब का चार इंच मत रखिए, उसका पाँच इंच रखिएगा और सही से रखिए और सीधा करके। देखिए पाँच इंच रखनी, क्योंकि हाफ इंच गैपिंग रखना, उसमें मसाला भरेंगे और ईंट डालने से अच्छा होगा, अच्छा से डाल सकेंगे, छांटिंग नहीं करना पड़ेगा। और नहीं तो आप जैसे तैसे दड़ा रख दीजिएगा और ईंट डालने से ईंटें नहीं लगेगा। तो चलिए हम ईंट डाल के भी दिखा देते हैं, नेक्स्ट जड़ाई करते हैं उस समय डाल के दिखा देते हैं आपको। तो इसे वीडियो में पूरा अंत तक देखिए। हम नेक्स्ट रदा लगा रहे हैं, उसमें हम किस तरह से बनाते हैं वो भी दिखा देते हैं आपको। तो आप देखिए अब जो होता है कैसे लगाते हैं उसको दिखा देते हैं एक बार ट्राई करके। यहाँ से जो होता है इस तरह से दाढ़ा निकलेगा, इस तरह से दाढ़ा निकल गया क्या है, इधर जोड़ा होगा और इधर अभी पैक कर दे रहे, इस तरह से दाढ़ा छोड़ के रख दें। इस तरह से दाढ़ा बहुत मिस्त्री रखते नहीं, तो देखिए किस तरह से हो रहा। हाफ इंच करके गैपिंग हो चुका है, उसमें क्या होता है मसाला भर देंगे। तो चलिए दिखाते हैं, फिर दूसरा रदा जोड़ते हैं, फिर दिखाते हैं इसको कैसे करते हैं। तो देखिए फिर से आप ईंट लगा दिए, तीन पॉइंट उधर घुमा के लगा दिए, क्योंकि नौ इंच जोड़ाई में तीन पॉइंट दो का लगेगा और पाँच इंच जोड़ाई में एक गो लगेगा तीन फुट। पाँच इंच और नौ इंच जोड़ाई साथ में लगाइएगा तो एक रदा लगेगा, तीन पॉइंट एक गो, एक रदा में दो गो लगेगा। तो देखिए लग गया है। और ऐसे ही धागा खींच के बांधना, सेम टू सेम ऐसे ही है, जितना रदा चलेगा जैसे दिख रहा है वैसे है। तो देखिए हम दो रदा आपको दिखा देते हैं, तो दो रदा दिख ले दिख लीजिएगा सही से तो आपको कोई मिस्टेक नहीं आएगा, और अगर नहीं देखिएगा तो मिस्टेक आते जाएगा, समझ में नहीं आएगा। और किस तरह से जोड़ाई करते हैं, किस तरह से दाढ़ा निकालने कोई समझ में नहीं आएगा तो नहीं होगा, जोड़ाई नहीं कर पाएगा। जोड़ाई कीजिएगा तो टेढ़ा कर दीजिएगा, उसमें बाद में दिक्कत आ जाएगा। तो देखिए दोनों मिस्त्री का देखिए किस तरह से बनाते। मैं भी उधार लगा रहे नौ इंची वाला, तो नौ इंची वाला किस तरह से हम लगा रहे पहले राधा आड़े दिए हैं, अभी लंबाई दे रहे हैं। और देखिए दाढ़ा देखिए किस तरह से निकाले, दाढ़ा हो गया। दाढ़ा जैसे डैब घर जैसा दाढ़ा रख देंगे, क्योंकि डैब घर जैसा दाढ़ा रखने से बढ़िया होगा, मजबूती होता है। उसमें ईंट लगाने से ईंट झुकता नहीं, ईंट नीचे तरफ झुक जाता है, उसमें झुकेगा नहीं। तो चलिए दिखाते हैं इस वीडियो में आप जो जड़ाई करेंगे तो इसको पूरा ईंट डाल देंगे एकदम उधार तक, वही फेस तक।
तो देखिए इसमें ईंट डालने से दिखाते किस तरह से ईंट डालते हैं। जब ये वाला जोड़ाई करेंगे ये वाला तो दिखा देते ऐसे डालिएगा, ईंट डालिएगा पूरा यहाँ पे ईंट नीचे से और ईंट रहेगा, ऊपर डालिएगा। उधर जब पीछे तो फेस करना, पीछे देख लेना, ज़्यादा अंदर ज़्यादा पीछे तक नहीं जाना चाहिए और ज़्यादा अंदर तक नहीं जाना चाहिए, मतलब दीवार का फेस में होना चाहिए।